हेलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक हम बात कर रहे है प्रोबैब्रीटी की और प्रोबैब्रीटी में आज बात होने वानी है प्रैक्टिस सेट 5.3 की समझने आगया ना तो भई 5.3 एक्ससाइज अब उनको समझने का है लेकिन इससे पहले हम लोग ने क्या किया था 5.1 एक्ससा है इंट्रोडक्शन और प्रोबैब्रीटी भी हमने देखा है यह मैं इसलिए बता रहा हूं ना कि जो लोग डारेगी एक्ससाइज देखे ना उनको यह समझने में मजा नहीं आएगा तो रिक्वेस्ट में कर रहा हो कि आप लोग समय पहला इंट्रोडक्शन देख लो मैं प्रोबैबिलिटी का कैसे बताया था क्योंकि एक बार इंट्रोड़क्शन आपको अच्छे से आ गया तो पूरी प्रोबैबिलिटी आ जाएगी आपको जरा भी टेंशन नहीं रहेगा फिर एक्ससाइज ए प्रैक्टिस सेट करने में बहुत मजा आएगा समझ में आ गया म खाली थोड़ा सा रिवाइस करा देता हूँ प्रैक्टिस सेट जो 5.1 था उसमें हम क्या कर रहे हैं पता है ना खाली पॉसिबिलिटी जेख रहे थे कितनी पॉसिबिलिटी होती है एक कोशन गिरे खाली वो पॉसिबिलिटी रखनेगा था बहुत आसान था 5.2 जो एक्ससा प्रैक्टिस एक 5.3 सेंपल स्पेस और नमबर ऑफ सेंपल लिए लेकिन इसमें अलग-अलग इवेंट दिये रहेंगे तो जब आप कोशन समझ लेते हैं एक्ससाइस 5.3 गारेको कोशन क्या बोला है पता है राइट सेंपल स्पेस एस मैंने बता दिया था सेंपल सेंपल सें सेंपल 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 सेंप अगर मैं single coin को टॉस कर दो तो में को मता outcome क्या एगा या तो है आएगा या तो टेल तो कितने outcome possible है head or tail इसके अलबा कुछ possible नहीं तो sample space मोले तो क्या होगा बताएगा head, tail कोई भी question के लिए जितने भी outcome possible है जितनी भी possibility है सबको लिदेनेगा set of all possible outcomes, set of possibilities, इसको बोला जाता है sample space, समझ में आ गया, और sample space में कितने sample होंगे, वो होता है number of sample है, डॉटे इन दो number of sample, तो condition question दिया रहेगा, उसमें आपको sample लिखने को, number of sample लिखने है, समझ में आ गया, यहां देख समझ में आ गया, तो रेको वापस एक बार, write sample space, space, s, and the number of sample, for each of the following experiment, आप लोग को question दिया जाएगा, experiment दिया जाएगा, उसके लिए sample लिखने को, number of sample लिखने का, अच्छा, और ख्या करने हैं का है, तो अरो लोग में बोला है, also write events A, B, C in set form, आपको एक तो question दिया रहेगा, question के अंदर अलग-अलग condition दिया रहेगा, समझ में आएगा, condition को event भी बोल सकते हैं, समझ में आएगा, introduction lecture में सब मैंने बताया था, A, B, C, A, event भोलो या condition भोलो, समझ में आएगा ना, ध्यान से देखो, अभी आपको क्या करने पता है कि exercise 5.3 कर रहेगा, अब जो next exercise, जो last exercise अपनी 5.4 ना, उसमें आपको probability निकालने को सीखेंगे, और probability के लिए ये वाले exercise बहुत important है, तो आप ध्यान से देखो, तो next exercise का आपको जड़ा भी टेक्शन नहीं रहेगा, तो मैं बता रहा था, also write event A, B, C, बोले तो देखो, आपको ना event A दिया रहेगा, तो event A को set form में लिखने का, event B दिया रहेगा, उसको set form में लिखने का रहेगा, इवेंट C दिया रहेगा उसको set form में लिखने का रहेगा समझ में आ गया और क्या करने का है तो इसमें कितने sample है वो हो जाएगा तुम्हाला N of A जैसे S साथ और N of S तो A हो जाएगा set का form में लिखने का और N of A तो यह जो S होगा न वह experiment पूरे question का होगा और यह सारे क्या होगे पताएगा question के event होगा अगला समझ में आ गया देखो एक example question इधर है question number one one die is rolled बोले तो अगर एक die को throw किया गया एक die को roll किया गया यह हो गया आप लोगों को क्या बताओ experiment तो इसके लिए आप लोगो क्या लिखने का है sample लिखने का और उसका number of sample समझ में आते जैको यह experiment है event A, event B, event C यह क्या है event से इसको आपको क्या लिखने का रेगो event है आपको wordings में दिया वाल आपको event से को में लिखने का है इसे और उसमें कितने sample है वो होगा L of A ऐसे हर questions के लिए solve करने का है समझ में आगया तो पूरा क्या पूरा जो अपना practice rate 5.3 है यह इसी के ओपर बेश है experiment दिया लेगा अलग-अलग event दिया लेगा आपको sample space और number of sample लिखने का रेगा सेम आपको काम करने का लेगा event पे समझ में आगया पक्का याद रहेगा sample space बोले दो कोई भी question के लिए जितने भी outcome जितनी भी possibility है सबको sample लिख दो और उसके अंदर कितने sample होंगे वो होगा number of sample same event में कितने possible है गया event की possibility लिख दो और उसमें कितने number of sample है समझ में आगया लिखा हुआ है ना मैं एक question ये solve को दूगा ना तो आपको चीज़े आराम से समझ में आ जाएगी तो start करते है आज का topic practice set 5.3 मैं समझ स्टाट कर रहा हूँ ध्यान से देखो क्ली समझ में आगया क्या करने का या या देना एक्सपरिमेंट के लिए एस और एलोफेस लिखने ना फिर इवेंट यह आपको वर्डिक्स में दिया हुआ है से कॉम में लिखने को और उसना number of sample लिखने का समझ में आके start करते है question ध्यान से देखो को question क्या बोला है one die is roll अगर एक dice प्रोग किया गया है और यह सारे event इवेंट एवेंट एग मुलता है even number on the upper face आप लोग को पता है डाइक क्या होता तो भाई यह dice होलता है अब इसको कितने face होते है six face होते है तो जब dice नीचे गिरेगा तो जो उपर वाला face होता है उसको बो गलग दिया हुए तो लोग पूरे इवें टेवर नमबर आने का कितना बर्सन चाहन से और नमबर कितने पार हो सकता है प्राइम नमबर अपर मोश पेस यह सब लिखने का आप लोगो समझ में आ गया यहां से लेको मैं शाट कर रहा हूँ सब्सक्राइब लोग ने मूला था सेंपल स्पेस एक्सपरिमेंट को और नमबर अपर अपली आप लोग एक्स रोक यह आपको पता है ना आउटकम क्या क्या आएगा तो भाई एक आई सागर मैं रोल क्या आउटकम आएगा वान टो त्री पोर फाइफ इस इतना आएफ सब्सक्राइब और एक्सपरिमेंट का पहला काम यहां तक हो गया अब नेक्ष नाम की बात करेंगे इवेंट दिया हुआ उसको सेट के फॉर्म में लिखेंगे और उसमें कितने सेंपले हो हुँगा एवेंटे में लिग रहा हूँ इवेंटे बसे गाई कि एह और कि इवन पनाई आओ कि अगाऑ अपर प्रेश इवन नमबर, तो A is equal to, अब यहां से लेखो, एक अच्छी चीज का आपता है, यह जो भी event होता है, वो sample space में आता है, जो experiment का होता है, यह जो event है, यह question का है, तो जो question का sample space होता है, उसी में से यह सारे event होते है, तो आप लोग को tension ही बस खली देखने का है, event number on the uppermost face, total condition है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसमें event number, तो भाइब 2, 4, 6, तो n of a कितना हो गया, मेरे को बता हो, n of a कितना हो गया, 3, 1, 2, 3, 3, तो इतना हो गया, पूरा क्या पूरा exercise है, और यह exercise आगया, next exercise बहुत आसान है, probability find up करने का, समझ में आगया, मैं event B की बात कर रहा है, जहां से number, n में बोले तो number समझ लो, on the upper face, समझ में आगया, event B, odd number on the upper face, तो B equal to set के form में लिखने का है, अब odd number बोला है, sorry, event B ह, odd number on the upper face, odd number बोले तो इसमें से है, मैं बोला ना, जो event होगा, तो experiment में से होगा, total sample में से होगा, तो odd number बोले तो क्या होगा, 1, 3, 5, और कोई नहीं होगा, समझ में आगया, तो N of B कितना हो जाएगा, भाई, N of B हो जाएगा, 1, 2, 3, 3, slash event C, क्या है, prime number बोला क्या है, prime number on the upper face, prime number on the upper face, prime number बोले तो इसमें से prime number कुन कुन सा है, तो भाई, even number आप लोग को पता है न, जो 2 से divide होता है, odd number जो 2 से divide नहीं होता है, what is prime number, prime number बोले तो जो खुद के table में आता है, समझ में आ गया, तो prime number बच्चे को लगता है one, लेकिन आप लोग याद लेको one prime number नहीं है, one unity है, unit number बोला जाता है, तो one के छोड़के two, two से start होता है prime number, two prime number है, three prime number है, four prime number नहीं है, five prime number है, six prime number नहीं है, यही था अपना कोशन, experiment के लिए, एस और number of sample लिखो, और event को set form में लिखो, और number of sample लिखो, समझ में आ गया, पक्का याद रहेगा, अब यही काम पूरे के, पूरे exercise 5.3 में आप लोगों को कर रहाँ, बस क्चील होता है के, यह चेंज होगा, इधन एक्स्परिमेंट चेंज होगा, और event चेंज होगा, और event चेंज होगा, iso एसा ही करने रहें है, समझ में हैं? पक्कार, तो आजो आई हो, आप लोगों यह स समझ में आया रहेगा मैं बढ़ता हूं next question पे ध्यान से देखो please काम समझ में आ गया ना sample number of sample निकालेगा और फिर event set form में दिखिये उसका number of sample देने का है और यह जो event होगा वो इसी में से आएगा तो एक पर आपको एक्स्प्रिमेंट का sample space नंबर of sample में दिखिया आप लोगों का काम आसान समझ में आ गया बढ़ते हैं question number 2 की तरफ बात करता है next question की काम भी करने का है question का experiment का sample space number of sample लिखने का इसका number of sample लिखने का यहां से देगो next question बोलता है two dice are rolled simultaneously अब इसके पेड़े वाला जो कोशन था हो एक dice के ओपर था यह वाला कोशन दो dice के ओपर है तो दो dice को simultaneously throw कर रहे है तो भाई एक dice throw किया दूसरा dice throw किया simultaneously समझ में आगे ना दो इसका number of sample लिखोगे तो यह dice का coin का यह सारा logic मैंने क्या किया था इंट्रोडक्शन में बता दिया था मैं तो भी मैं बता रहा हूं घ्यान से देखो अगर मैं दो dice throw कर रहा हूं तो में को बताओ कितनी अलग-अलग conditions आएंगी दो dice throw करूँगा जमीन पर ही रहा है दो two dice तो भाई कोई बोलेगा बच्चा है सर इस पे एक आ सकता है इस पे शे आ सकता है हां है देखो वन और six मैंने इधर दिखा भाए कोई कोई बोलेगा सर ने इधर दो आएगा इधर six आएगा हाँ वो भी यह two or six तो ऐसा भी अगर मैं जो अब्वक्राइब को थो तो कितनी अले हलंगें जी पता है कि यह सब अलग अलग कंडिशन आईगी डाइस वन या इन गा इस पर आएगा पताएगा अफिर इस पर one इस पर two इस पर one इस पर three seven is a four यह दो डाइस के लिए टोटल कंडिशान 36 आती है देको 1 1 फिर 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 कोई बोलेगा सर इसके ओपर 2 भी आ सकना हाँ 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 3 1 3 2 ऐसा करके टोटल 36 कंडिशान आती है यह दो डाइस का कंसेप्ट है समझ में आ गया मैंने इंट्रोडक्शन में अच्छे से बता दिया था अभी वापस में बता दिया तो यह है कोश्चन क्या है पानी अच्छे चीज़़ का बता है ना जो ईबेनोंगे वो इसी में से आने वाले हैं तो टेक्शन में है ध्यान से रेखो अग्ताल यह अएग यह रेखो यह केखो खीफट लुपसटटस स्व्टतवशा ऑनन आ फ्राइं वेड, विख देखो वोशन समझ लो दो डाइस एक्स्प्रिमेंट ने दो डाइस को आप लोग ने क्या किया पता है कि रोल किया अब यह दो डाइस पर कोई ना कोई नमबर आईगा फॉर एक्जामपल यह लेलो टू और यह लेलो क्या पता है क्या अब इवेंट के बोलता है पता है कि सम अपर फेस बोले तो दो डाइस आप लोगे साथमेंटे पेसी त्रो किया दो डाइस जमीन पे गिरें दो डाइस के जो नमबर है उसको एड करो तो यह दोनों को अगर मैं एड किया तो कितना ओंगया 7 तो कितने बार ऐसा हो के कि दो नमबर को एड करके बोले आप लोगों का इवेंट तो टू और फाइड करके सवेंट नहीं है तो यह साही condition है total इसमें जेखो यह 1 dice का number है यह 2 dice के number को add करके देखो multiple of 6 आ रहे है 11 नहीं addition करके 2 आ रहे है इसका addition 3 आ रहे है multiple of 6 है तो देखो कोन होल से number multiple of 6 है वो लिख दो तो यह A है चलो start करते हैं का अच्छा में को बताओ जब 2 dice में throw करूँगा और 2 dice को मैं add करूँगा तो 2 dice को add करने के बद 6 आज सकता है हां आ सकता है 2 dice को add करने के बद 12 आ सकता है हां आ सकता है 2 dice को add करने के बद 18 आ सकता है कि नहीं क्यों कि एक dice का maximum number 6 होता है दो डाइस के नमबर को एड करके 6 और 12 कितने पार आ रहे हैं तो आपको फटा पट देख लेए इसको दोनों को एड करूंगा 6 आ या 12 नहीं इन दोनों को एड किया तो नहीं यह 4, 5, 6 दे को या रहे है तो भाई 1,5 एक मिल गा मेंको 1,607 हो रहा है इसका एडिशन नहीं 3 आ 4 इसका हो रहा है 5 इसका हो रहा है 6 देखो आ लिए 3,3 यह इने 7 होता है इसका एडिशन 8 इसका 9 होता है इसका 5 होता है इसका 6 आ गया 4,2 मदलल है इसका سवें हो रहा है इसका इसका वORA इसका इचािपना ये इसका नाइन येुद अ येद एच्वभाशली है तो ये वो क्या है धो नंबरे विसके इडिश्क गार है मल्टीपलल औउप सिक्स्टो coordination एलों पे is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, समझ में आगे, I hope आप लोग को समझ में आ रहेगा, आप लोग भी थोड़ा सा देखो मैं कैसे बता रहा हूँ, और समझ में की कोशिश करो, बहुत सिंपल तरीके से मैं बता रहा हूँ, तो यह है अपना event A, मैं बात कर रहा हूँ, event B की ध्यान से देखो, event B, क्या है, the sum of the digit, वापको से सम बोले तो अदिशन करने का, sum of the digit on upper face, is minimum 10, question समझ लेते हैं, और लोग क्या अबरे बता रहा है, दो डाइस को दो किया, दोनो डाइस को नमबर आए है, सेम वैसा ही, दोनो डाइस के नमबर को आड़ करके, minimum 10 होना चाहिए, दोनो डाइस को अड़ करने के बार, minimum क्या होना चाहिए, 10 होना चाहिए, तो दोनो डाइस को आड़ करके, minimum 10 हो रहा है, इसका नहीं होता, इसका नहीं होता, इसका इसका, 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 एक तक ही जा रहा है, इसका हो रहा है, कि अच्छा में को बताऊं इसका मिनिम्मम इंपने नहीं यहां यह यह तो यह हो जाएगा थिस्का माध करना कि आंगे हो जाएगा दो और 6,6 तो इसमें कितने सेंबल एक तो ती चार पाँ शेशे है तो नोब इसी कोई दो काम कितना असान था दोनों नमबर को आड़ करने के बाद मिनीमम एडिशन कितना आना चाहिए था टैन तो कोण फोल से नमबर है यह होगा नहीं इसका तो सिसे समझ में आगे ना तो कोण कितने को आफ लोगो को को event B event C समझ में आ нач event C का बोलत है same digit on both upper face, same digit on both upper face C, same digit बोले हैं, तो दो dice को throw करेंगे, दोनों dice पे same digit आना चाहिए, तो देखो कुन सा है, 1-1, हाँ है बैट, 1-1, और कुन सा है, 2-2 भी है, 2-2 फिर, 3-3 फिर, 4-4 फिर, 5-5 फिर, 6-6, समझ में आ गया, तो N of C is equal to क्या हो जाएगा, 6-1-2-3-4-5-6, समझ में आ गया, तो यह था हमारा second question, अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ, third question पे, वापस में पूछ रहा हूँ, I hope समझ में आता रहेगा, काम बहुत आसान है, समझ में आ गया, जिल लोगो थोड़ा सा भारी बढ़ रहे हैं और लोग request है, introduction lecture देखो, जो मैंने probability का लिया था, आपका काम पूरा समझ में आ गया, question number 3, बात करते है, question number 3 की, तो question number 3 बोलता है, three coins are tossed simultaneously, तो भई, question number 3 अब बात करेगा, points के ओपर, तो question number 3 बोलता है, three coins को आप लोगो क्या कर रहे हो, toss कर रहे हो, simultaneously, तो यह है, आपका experiment, यह अलग-अलग event दिये गया है, पहला काम करते है, experiment, experiment का sample space, और number of sample, find out कर लेते, तो भई, solution for three coins, तो for three coins आप में को बताओ, अगर मैं तीन coin को toss कर रहा हो, एक, दो, तीन coin को toss कर रहा हो, तो कौन सी अलग-अलग possibility आ सकती है, तो भई, तीनों पे tail आ सकता है, tail, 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 सकता है, तीनों पे head आ सकता है, दो पे head, एक पे tail आ सकता है, समझ में आगे है ना, तो भई, अलग-अलग condition है, लेकिन कितनी condition आने वाली है, पता ना, आप लोगों को, तीन coin के लिए मैंने बता दिया था, कि भई, total 8 condition आती है, कितनी condition आती है, 8, तो एक formula भी मैंने discuss किया था, 2 ratio, n, n होता है, number of coin, तो number of coin 3 है, तो 2 cube equal to a total condition 8, अच्छा आती है कि बहुत सारे तरीके है, मैंने भी एक smart तरीका बताया था, total 8 condition है, आप लोग याद रोगों कैसे लिखने का पता है, TH, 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 H, गिजले को 8 हो गएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, L, कैसे नियका पता है, एक बटी निफो एक बटी नीको, एक बटी नीको, एक बटी नीको, एक बटी न Loki, क्या करो पता है कि तर एक के बाद एक change कर ना दो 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 करके change करो, ती टी एच एच टी टी एच एच समझने आके अच्छा परों पता है कि उसके पहले वाली नाइट में क्या तरों चार चार से रखो तो देखो टी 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 एच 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 यह आगे आप लोगों को क्या बता आओ सेंपल स्पेस और नंबर ऑप सेंपल हो गया आप लोगों का एच यह आठ कंडिशन है प्लीज अगर आप तीन को टॉस कर रहे हो को साइलरे असली अचांजिक यह संब नहीं आया तो इंट्रोडक्शन लेक्टर में मैं ने टीन तरीक करी बताया हो तो यह सब्सक्रां यह स सब्सक्रां आपने सेंपला ऑंपश से कळा की अच्छे से बतात हूं समझ मैं आगया ना अच्चा धिया retaining तो यह तो आगे आप लोगों का question, एक्स्टरबेंट का हो गया, sample space और number of sample और फटाफट बात कर लेते, event की, event a क्या बोलता है, ध्यान से देखो, event a क्या बोलता है, तो event a बोलता है, to get, to get at least two heads, at least two heads, at least बोले, तो कम से कम दो head आना चीए, इसमें से कम से कम दो head, इदर है क्या दो head? नहीं है, इसमें है दो head? नहीं है, इसमें है दो head? नहीं है, इसमें है हाँ है, दो head, कम से कम दो head, तीन पी चलेगा, एक मिल गया, त, एक है, इसमें है, नहीं है, यह विए है तो है यह प्रिश्ट पर सबस्क्राइब कर दो है तो कम से कम दो है तो दो भी है चलेगा लेकिन कम से कम दो होना चाहिए उसको बोला जाता आपका तो इसमें भी दो है इसमें भी दो है इसमें भी दो है इसमें भी हमसे तम दो है समझ में आ गया तो N of A is equal to 12344 है आपका कि समझ में आ गया अगर मैं event B की बात करता हुए event B कि तो event B क्या पूल करता है ना to get no head कि तो गेट no head no head बोले तो एक भी बार हैड नहीं है तो इसमें एक भी बार हैड नहीं है इसमें, इसमें, ही इड़े, इसमें, इसमें, सबमें ही, एकी में है, नहीं है, तो n of b is equal to one, ये पूरी एकी condition है, भचे, राचरवए दो, टी लिःगेंगे, नहीं, ये पूरी एकी condition है, तो n of b is equal to one, लाश्ट इवेंट C की अगर मैं बात करूँ इवेंट C क्या मुद्धर देखो To get head on second point To get Head on Second point Second point पर head आना चाहिए तो C इधर देखके तो आग से बता सकते हैं Second point पर head इसमें नहीं है Second point नहीं है इसमें हाँ THT THT अच्छा पहले पर head आएगा तीसरे पर head याटे उससे लेना देना नहीं दूसरे पर head होना चाहिए इस पर है हाँ है THT और HHT HHT और HHH Second point पर head देखो To see N of C Is equal to 4 समझ में आ गया तो यह था अपना इज़ी कोशन कोशन नमबर 3 जो बेस था कोईं के ओपर समझ में आ गया मैं बात कर रहा हूं Next question Question number 4 यहां से लेए Question number 4 समझ लेए Two digit numbers are form using digits 0, 1, 2, 3, 4, 5 Without repetition of the digit आपको क्या कर रहेगा पताएगे यह अलग-अलग numbers दिये हुए है digit दिया हुआ है इससे number को use करके 2 digit वाले अलग-अलग number बनाने है 2 digit वाले 2 digit वाले बोले तो Example 25, 36, 15 यह देखो 2 digit वाले number है 99 भी 2 digit वाला number है लेकिन यह number मैं नहीं बना सकता त्योंकि यह 9 number है गया नहीं तो वह यह number यूज़ करके आप कितने अलग-अलग 2 digit के number वहर बना सकते हो वो बनो आचा ख़ली एक चीज में को बता तो मैं आपको पताता हूँ कैसे बनाने का ख़ली एक चीज में को clear दरो 01 ये दो डिजित है तो भाई ये एक डिजित है दो डिजित ही हो लग रहा है जीडि़ो और वान नहीं ये वन सिंगल डिजित है जीरो वन होले तो वन ही होता है समझने आगया ना तो कन्फ्यूज नहीं हो ने का 0102 आप लोग इसको consider डो डिजित नमबर मत करो ये 80 डिजित नमबर है समझ में आगया ना तो देखें अभी मैं बताता हूँ कैसे करने का घ्यांसे लेको solution तो टू डिजित नमबर using 012345 घ्यांसे लेको सैंपल स्पेस दो डिजित के बनाने गा तो इतन सिंबल कैसे देखो 0102 ऐसा तो नहीं बनाने गा तो क्या होगा पता है कि देखो 10 10 10 10 11 différents के सब्सक्राइब तो 10 12 13 14 15 समझने आगे इतने सरी 小डी आणाचै कहिए 16 14 15 20 और कुन से आएंगे तो भाई अब जान से टेखो वान हो गया देखो 0102 नहीं आसके मैंने अल्रीटी एक्षेन किया 0102 यह सिंगल डिजिट है तू डिजिट है अब 20 फिर क्या है तू वान हो जाएगा अब 22 नहीं हो सकता क्या नंबर रिपीट होगे 23 24 25 अब 30 31 32 33 भी लिए हो सकता 34 35 अब क्या होगा में बठाँ 404142434 नहीं हो सकता 45द 505152 5354 नहीं हो सकता अब देखो कितने हैं एक दो दीर फाच 5 तो इसमें पाच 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 फाच आहिसे से पाचे बोले तो n of s is equal to 25 समझ में आ गया है पक्का यान रहेगा तो यह है आप लोगों का number of 7 आप फटा पर समझ रहेते हैं इवेंट क्या है तो इवेंट है देखो इवेंट A the number is from even number the number is from even number बोले तो जो अपने दो डिजिट नंबर बनाए यह सारे उसमें से even number तो A is equal to even number बोले तो जो दो से डिवाइड होता है कुन कुन से even number है तो बैट 10 12 13 नहीं है 14 पहले लाइन में थी मिल गए फिर 20 है फिर 24 देखो दूसरे लाइन में दो यह 20 और 24 फिर 31 नंबर है 32 34 फिर 40 है 42 है 43 45 है 50 है 52 है और 54 समझ में आ गया एक दो दी चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा तेरा तेरा तो M of A is equal to 13 समझ में आ गया आप होग समझ में आता रहेगा आप लोग थोड़ा सा ध्यान तो मैंने का लोजिक बताया पहले वन के लिए सारी condition 2 के लिए सारी condition repetition ने 0 के लिए लिखूँआ अपर को नोगे बोला है 2 digit number और यह तो यह इवेंट आसा है यह यह अई बार आगे ने इवेंट का टेंशन ही event इसी पेसे होता है अब second event एक तो event D क्या होता है event D the number form is divisible by 3 the number form is समझ के आ गया तो अब कर बंट होगा टेल से डिवाइट होंगे होगा है यह होता है बोलों थर टीन नहीं होता है बोले तो आपनों से 3 के टेबल में आज़े 20 नहीं होगा 21 होता है 23 नहीं 24 होता है 3 से डिवाइट 25 नहीं होता 30 हो जाता है 31 नहीं होगा 32 नहीं होगा 34 नहीं होगा 41 नहीं होगा 42 होगा 42 होगा 3 से डिवाइट 45 होगा 3 से डिवाइट 50 नहीं होगा 51 होगा 51 होगा 3 से डिवाइट 52 नहीं होगा 53 नहीं होगा 54 होगा तो इतने सारे नंबर है जो 3 से डिवाइट हो जाएगे 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9 N or B समझ में आ गया एक है तुम्हारा L of C देखो ये event C the number form is greater than 50 इसमें से कितने 50 से greater होगे 50 से greater equal to नहीं बोला एग डेटर देन greater than equal to बोला तो 50 और 50 से ज़्यादा लेकिन इधर उलोग ने clear cut बोला है greater than 50, तो कितने number होंगे greater than 50, 51, 52, 53, 54 बोले तो चार number है जो greater than 50, तो आप लोग C का लिख लेना, event C आप लोग को दे रहा हो लिख लो, मैंने बता दिया हो, event C क्या होगा, समझ में आ गया, number greater than 50 बोले तो 51, 52 53, 54, और तुमारा M of C होगा, 4 समझ में आ गया, तो events ही हमोग के दूर पर ले लो, ऐसे तो मैंने बता किया attention नहीं, मैं बात करता हूँ question number 5 question number 5 समझ लेते हैं, ध्यान से देखो आप लोग, question बोलता है from 3 men and 2 women, 3 men 2 women है, तो total है 5 लोग, उसमें से क्या करने का, तो environment committee of 2 person is to be form, total 5 लोग है 5 person है, जिसमें से 3 men है, 2 women है और आप लोग को committee बनानेगा लेकिं committee में स्रिफ 2 member होने चाहिए, 2 person होने की है, total 5 लोग है, 5 में से एक committee बनेगी, जिसमें सरी 2 member आने चाहिए अब कोन से member आने चाहिए तो वो सब अपने को form करनेगा तो अलग-अलग बनानेगा, भ्यान से देखो मैं कैसे करो, सारी क्यें कोशन के लिए जितनी भी possibility है, 2 member के कोन कोन हो सकते हैं, भ्यान से लेकिंगा from 3 men मैं बोलता हूँ M1 M2 and M3, यह 3 men होगे and and from 2 women and W समझ में आगे? अब कमीटी बनाने के आप उपको जिसमें क्या होगे? बताएगा दो ही परसन होगे तो टोटल पास्ट होगे, M1, M2, M3, W1, W2 अब इसमें से एक कमीटी बनाएगी जिसमें से दो ही लोग होनेशे आपने को बताओ कौन-कौन से लोग हो सकते है कौन-कौन से लोग हो सकते है आप लोग बताओ का आप लोग बताओ कि M1, M2 हो सकता है दो लोग हाँ चलेगा कोई बच्चा बोलेगा M2, M3 भी हो सकता है कोई बोलेगा कर्मिंटी ओव तुम मेंबर ध्यांस देखो क्या वांकर मैं को बताब कर्मिंटी ओफुमेंबर तो देखो कैसे करने का मताए एंवान एंटू एंवन के लिए सारी कंडिशन लिए एंवान अचा और एंवन एंटू या तो ऐसे मिलिख सकते हों एंवान एंटू फिर एंवन एंटू होगया एंवन एंटू होगया अचा अब एंवन दब्लो वन और एंवन डब्लो डू सहीए है अब में टू के लिए देखते हैं अचा एंटू के लिए अचारी कंडिशन लेकिन एंटू एंटू एंवन ऑल्वन ओं और फिर एंटू गूटू इतना असा है समझ में आगे तो M2 के लिए साही condition हो गए अब M3 के लिए M3 M1 अल्रेडी हो चुका है M3 M2 अल्रेडी हो चुका है M3 W1 होगा M3 W1 और M3 W2 आप चलिए तो चेक कर लो समझ में आगे और नाथ W1 M1 हो चुका है W1 M2 हो चुका है W1 M3 खाली क्या पचा है W1 W2 W1 W2 अच्छा इसके लिए W2 M1 हो चुका है W2 M1 W2 M2 हो चुका है W2 M3 हो चुका है तो यह है आपका और N Office होगा कितना पता है 12345678910 10 conditions है अलग-अलग तो इतने अलग-अलग आपनो ग्यार कर सकते हो पता है अब बात करते है फटा-फट किसकी इवेंट की तो इवेंट A क्या बोलता है जान से देखो इवेंट A क्या बोलता है There There must be At least One Woman Member जान से देखो इवेंट एका बोलता है कम से कम एक मूमन Member होना चीए तो इवेंट इसमें से ही आएगा तो एक मूमन Member किसमें देखो M1 W1 फिर M1 W2 और और मूमन M2 W1 कम से कम है M2 W2 और M3 W1 M3 W2 और W1 और W2 भी आजागा क्योंकि कम से कम एक मूमन देखो इसमें एक मूमन देखो इसमें मूमन है दो मूमन ने लेके साल कॉसिबिलिटी बनाओ कमिटी ओफ मेंबर 2 कौन कौन से मेंबर होगे तो M1 M2 हो सकते M1 M3 हो सकते रिबिटी होन अचे न M1 M2 होगे इसका मत्तर M2 M1 बात एक ही है तो मोनी लिखा हुआ और लोग ने इवेंट देखो परने कित्ती है इसी कनी जिसमें ऐक मोमन होगे तो जिसमें भी कम सेखल्य होन है एक मोमन है आप लोग ने अप लोग की बिखाव है सुझ में आगया अब मैं बात करता हूँ एवेंट B की दियान से देखू इभे छाब गता है इवेंट भी इवेंट भी डुलता है वन मैं वन मूमेंगे वन मैं मैं एड पैसे वन वमन कमिटी की वन मैंगा वन वन मोमेंग तो क्या होगा एन वा M1, W1, M1, W2, M2, W1, M2, W2, M3, W1, M3, W2, W1, W1, W2, W1, W2, W2, W1, W2 नहीं, दोनों मुमिन, एक मैंने एक मुमिन बुला, तो M of, शरी, यह है कुमारा B, तो M of B कितना हो जाएगा, देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 हो गया तुमारा, समझ में आगे, पक्का एदम आसाद, एक मुमें और एक मैंने बात करता हूँ, मैं लाश कंडिशन, क्या मोला गया है, इवेंट सी ध्यान से देखो, इवेंट सी, देखो नोट बी मुमन मेंबर, देखो नोट बी मुमन मेंबर, तो, सी इजी इवेल टो, एक मी मुमन में बन नहीं होना चाहिए, तो, M1, M2, M1, M3, फिर इसमें मुमन है, सब्सक्राइब तो यह आप लोगों का कोश्चन नंबर 5 अगर मैं बात करूं प्रैक्टिस सब्सक्राइब तो प्रैक्टिस 5.3 में ऐसे 6 कोश्चन है जिसमें से 5 मैंने सौल करा दिया एक बचा हुआ है वो भी मैं बता देता हूँ आप लोग उसको हॉमवक पर तो पर क्या कर लेना सौल कर लेना मैं आंसर भी रहूंगा लेकिन आप लोगों को आ रहे हैं समझ में आ गया तो कोश्च नमबर 6 हॉमवक के जैसा है आंसर में दे रहा हूँ आप लोग कर लेना और और मैंने वह टाइक को कोश्चन सीखा दिया तो आपको टेंशा है नहीं होना चाहिए समझ में आए ध्यान से देखो लेकिन बात करते हैं कोशन नमबर 6 की हॉमवक है लेकिन मैं समझा रहा हूँ को आप लोग सौफ लेना एक्सपेरिमेंट है 1 koin & 1 die are throw simultaneously आप देखोगे न तो इसके पहले वाले एकसरसाइस में यह वाला कोशन हुहा था एक कोई और एक डाइस ठोग करेंगे अगर 1 koin और एक डाइस साइमने टो कर ले तो सारी कंदिशन अलग अलग क्या ही तो कोई पर आ सकता है, head और tail और dice पर आगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो कैसे आगा पता है क्या, H1, H2, H3, H4, H5, H6, T1, T2, T3, T4, T5, T6, तो total 12 condition है, तो आप लोग एक पर देखने हैं, समझ में आ गया, और one coin and one time एने बता दिया, अब और है, to get head and odd number, head और odd number कितने पार आ सकते हैं to get head or tail and even number, number on upper face is greater than 7 and tail on the coin, समझ में आगे न, अलग-अलग event है, तो मैं पहले का answer बता देता हो, experiment का number of sample है 12, N of A है इसका 3, N of B इसका है 6, और N of C है 0, तो ये answer है, आप लोग sample लिख देना, set form में लिख देना, ताकि आप लोग को भुआ जाए, समझ में आ गया, तो I hope आप लोगों को ये practice set 5.3 अच्छे से समझा है, मैं महनत कर रहा हूँ, आप लोग महनत करो, revise करके, मैं हाट से हाट चीज़ इतना, simple तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, समझ में आ गया, अच्छी चीज़ का है बता रहा है ना, अगर practice set 5.3 आपको समझा है, आपको आपकोने क्या सिखे पता है ना, number of sample निखान लेका सिखे, experiment का भी और event का भी, अब इसके एक step आगे जाने का probability होता है, अब exercise 5.4 में क्या करेंगे पता है, probability क्या होता है, पता है क्या, probability अगर a का find out करने का होता है, n of a upon n of s, n of s गोले तो experiment का, ऐसा दिया रहेगा, औ event दिया रहेगा, तो experiment का sample लिका लो, उसका number of sample, event लिका लो, और उसका number of sample लिका लो, दोनों को divide करो, यह होता है probability, तो अगर 5.3 समझने आ गया, तो 5.4 और problem set में जाधा tension है, नहीं होगा, तो next video में हम बात करेंगे, practice that 5.4 की, लेकिन एक request है, 5.4 आप लोग स्टार्ट करने स पहले 5.3 अच्छे से समझे ना, और 5.3 अच्छे से कब समझेगा, जब पहले के आप लोगे lectures देखे होगे, तो request है, सारे lectures आप लोग देखो, समझ में आ गया, आपके comfortable time के हिसाब से आप लोग video देखो, लेकिन अच्छे से practice करो, खाम बहुत अच्छे से होगा, एक एक सम हम साम क्या कर रहे हैं, आप लोग को समझा रहे हैं, समझ में आ गया, तो मैंना दोनों तरब से होगी, तो काम बहुत आसान होगा, समझ में आ गया, thank you please